बिल्कुल जश्न का माहौल है कांग्रेस खेमे में। यहाँ पर साफिया खान जो है बारह हजार से ज्यादा मतों से भाजपा के सुखवंत सिंह को पछाड़ने में सक्षम साबित हुई हैं। हमारे साथ खुद साफिया खान इस समय हैं। मैम, एक बड़ी जीत आपके लिए, कांग्रेस की सौ सीटें हो गई हैं विधानसभा में, तो इसलिए भी महत्वपूर्ण माना जा रहा है ये।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब कांग्रेस पार्टी बहुत मजबूती के साथ मुझे लगता है विधानसभा में काम कर पाएगी। अदरवाइज ये रहता है कि we are 99, now we are 100 with full majority. तो मुझे लगता है बहुत मजबूती कांग्रेस को मिली है और मुझे लगता है मेरे द्वारा मिली है, इसलिए मैं ज्यादा अधिक खुश हूँ।
तो ये जो क्षेत्र है मैम, ये पहले एक मॉब लिंचिंग के, मारपीट के मामलों की वजह से इनफेमस हो गया था, कई वारदातें भी हुई यहाँ पर। क्या आपको लगता है कि पोलराइजेशन या रिवर्स पोलराइजेशन हुई जो फैक्टर एक आपकी जीत में साबित हुआ?
बिल्कुल, वो कहते हैं ना काट की हांडी बार बार नहीं चढ़ती है। इन्होंने कोशिश तो करी पोलराइज करने की, लेकिन इस बार हो नहीं पाया, क्योंकि वो रकबर कांड के बाद रामगढ़ को इन्होंने इतना बदनाम कर दिया था। खुद ही गौ तस्करी करते हैं, खुद ही पकड़ देते हैं, गौ रक्षक उनको मार देते हैं और फिर इल्जाम दूसरों पे लगाते हैं। तो मुझे लगता है जनता समझ चुकी है कि भारतीय जनता पार्टी मुद्दों का इस्तेमाल करती है पोलराइज करने के लिए और ग्राउंड पे उनका कोई काम नजर कहीं भी नहीं आता है।
आने वाले लोकसभा चुनाव को आप किस तरीके से देखती हैं? क्या आपको लगता है कि कांग्रेस की ये जो जीत है रामगढ़ में, क्या वो सांकेतिक साबित होगी?
बिल्कुल, ये तो ट्रायल था, ट्रेलर है, अभी तो फिल्म बाकी है। मुझे लगता है राजस्थान में जिस प्रकार से जीत यहाँ हुई है, अब 25 से 25 लोकसभा की सीटें कांग्रेस के खाते में बहुत मजबूती के साथ आएंगी।
मैम, आपके साथ कॉन्टेस्ट में बसपा के जगत सिंह भी थे, क्या आपको लगता है कि त्रिकोणीय कॉन्टेस्ट था या आपको लगता है कि बसपा ने कांग्रेस के वोट काटे हैं?
देखिए, बसपा का vote bank Dalit vote bank है बेसिकली, और दलित वोट बैंक कांग्रेस का भी है, तो उन्होंने हमारे कांग्रेस के वोट बैंक में सेंध लगाई है, जिसकी वजह से मार्जिन कम हो गया। अदरवाइज ये मार्जिन काफी बड़ा होता।
जो आगे का जो अब स्ट्रैटेजी रहेगी वो लोकसभा चुनाव को देखते हुए रहेगी। अलवर जो लोकसभा में जो उपचुनाव हुआ था पिछले साल, वो कांग्रेस ने जीता था और कांग्रेस चाहती है कि कम से कम अलवर में जो जीत हासिल की थी उसको आगे, उसमें जो बढ़त मिली थी उसको आगे भी कायम रखे। कैमरा पर्सन संदीप के साथ देवंकुर वधावन, अलवर, आज तक।